नमस्कार दोस्तों में रणमें विजैक पार आप देख रहे कॉमिक्स पिटारा चैनल को तो चली दोस्तों तुलसी कॉमिक्स की संदार स्टोरी को सुरू करते हैं जिसका नाम है रामलाल चोटी वाला और ये तुलसी कॉमिक्स की सुरुआत की जेनरल कॉमिक्स है आप इसका संख्या देख सकते हैं इसका संख्या चार है और अब से मैं तुलसी कोमिक्स की जितनी भी जेनरल कोमिक्से हैं उनकी सीरीज को सुरू करने वाला हूँ और उसका एक अलग से प्लेलिस्ट भी बना दूँगा तो चलिए बिना किसी देरी की इस संदार कोमिक्स को देख सकते हैं इसका कभर प्रिष्ट जो कि कुछ इस तरह का है ये है रामलाल चोटी वाला महा निखट्टू, पूरा निकम्मा, आलसी, अराम पसंद, सक्की और पत्नी की कमाई खाने वाला और ये है रामलाल की सुन्दर, सुसेल, अमचेरित्रवान तथा मेहनती पत्नी अब जरा इनसे भी मिलिए, भले आदमी है मिस्टर साजन, स्वीटी के ओफिस के एक हस्मुक एम मिलनसार साथी, अब जरा कातिन सींग को भी अच्छी तरह पहचान लीजिए, पैसे लेकर कतल करने में माहिर है ये, कतल करना ही मुख्य धंदा है इनका, यमराज जी से तो आ अब सब का परिचय कराने की जरुवत ही नहीं है, प्रित्वी पर रहने वाले सभी प्रानियों के जिंदे की इम मौत का हिसाब यही रखते हैं, वैसे इनके कुछ नौकर चाकरों का हिसाब किताब बड़ा कमजोर सा ही है। इनके निकट आकर ही रुकी थी, वैन में रामलाल की पतनी स्वीटी और आफिस का साथी साजन किसी बात पर खिलखिला कर हस रहे थे। स्वीटी किचन में थी, साजन ड्रेंग रूम में, पतलून के लास्टिकों को बार बार खिच खिच कर छोड़ता रामलाल महां आया। आये रामलाल जी, हाँ, आगए, आगए रामलाल, रामलाल तो इस घर में मेमान आया है ना, घर का मालिक तो तू है, बतीसी दिखा के, जी, क्या मतलब? छे महिने से तू मेरे पत्नी के साथ इसकी किक कबड़ी खेल रहा है, अगर तूने ये कबड़ी बन नहीं की, तो मुझे अडंगी मारने पड़ेगी, और रामलाल ने अडंगी मार दी, तो तू फिरंगी बन कर चारों खाने चित जा गिरेगा, बतीसी दिखा के, आप कैसी बाते कर रहे हैं रामलाल जी, मैं और स्वीटी तो साजन का वाक के पूरा होने से पहले ही जपट कर, दोनों हातों से रामलाल ने उसका गिरेवान पकड़ लिया, सुबह साम मेरे पत्नी को तू अपने टमटम में मटल गस्ती क्यों कराता है, स्वीटी क्या तेरी अम्मा ल दिखा के, तुम समझते क्यों नहीं, साजन इसका नाम है, क्यों बे, बागर बिल ले, साजन तेरा नाम है क्या, जी हाँ, तो क्या तेरी बहन भी तुझे साजन कहती है, जी और क्या तेरी मा भी तुझे मेरे प्यारे साजन ही कहती है, बती सी दिखा के, उफ, मुझे नहीं मालूम था स्वेटी कि तुम्हारा पते इतना घटी आदमी है मैं ये अपमान सहन नहीं कर सकता सहन नहीं कर सकता तो फूट यहां से भागता है कि नहीं साजन साजन जी भागता हूं स्वेटी दोड़ कर साजन के पीछे धरबाजे तक गई मगर साजन नहीं रुका स्वेटी रामलाल की तरफ पल्टी, गुस्ती की जादेती के कारण उसका चेहरा तम-तमा रहा था, ये तुमने ठीक नहीं किया, मैं उर्ती चिरिया के पहंग गिल लेता हूँ, मेरी छप के लिए, रामलाल बड़ा गुनवान आदमी है, सटक, खाक गुनवान आदमी हो तुम, मैं आफिस जाती हूँ, और तुम सारे दिन घर में पड़े, मुझ पर सक करते रहते हो, निखट्टू, निकम्मे, आलसी और जाहिल कहीं के, क्या, तुमने फिर मुझे निकम्मा जाहिल और आलसी कहा, हजार बार कह चुका हूँ, कि मुझे य आत्मात्या करने के लिए हाथ पैर हिलाने पड़ते हैं, और तुम आलसी इतने हो कि हाथ पैर तुम हिला नहीं सकते, कहने के बाद पैर पटकती स्वीटी, अंदर वाले कमरे में चली गई, और इधर रामलाल अपने हाथ पैर हिला कर देखने लगा, स्वीटी अकल की दुस कि रहीम नमकनो कर कमरे में दाखिल वा क्या कर रहे हो मालिक सूंग रहा हूं रहीम सूंग रहे हैं हाँ क्या यही की आत्महत्या कैसे की जाए ओफ आप सूंग नहीं रहें बलकि सोच रहे हैं मालिक हाँ वही कर रहा हूं मैं तो दूआ ही कर सकता हूं मालिक खुदा आपको का क्या तुम मुझे आत्महत्या करने की कोई बढ़िया तरीका बता सकते हो रहीं। और फैंटास्टिक आइडिया से आत्महत्या करनी हैं। ऐसे आइडिया से मेरी लास को देखने वाले कहें कि वाह। कितना बुधिमान आदमी था रामलाल। आत्महत्या भी तो बिलकुल नए तरीके से ये क्या बात हुई कि रामलाल अपनी जान से जाए और देखने सुनने वालों का स्वाधी ना आए। सोचिए मालिक जरूर सोचिए मुझे मालूम है कि आप सिर्फ सोचते ही रहेंगे करेंगे कुछ नहीं। कहकर रहीम कमरे के बाहर चला गया। कुछ देर तक रामलाल उसी पोज में बैठा रहा। फिर अचानक चुटके बजाने के साथ ही और तिभिम से वो बोला क्या आइडिया है ऐसी कि सारी दुनिया वाह वाह कर उठेगी आत्महत्या करने वालों के लिए मेरी आत्महत्या मिसाल बन जाएगी। लोग मेरे ही आइडिये से सफल आत्महत्या किया करेंगे 32 दिखा के। रामलाल ने एक सिगरेट सुलगाने के पाद जेम्स बॉल्ट स्टाइल में धुआ हावा छोड़ते हुए एक नम्मर रिंग किया। संबंद अस्थापित होने पर हैलो मैं हत्यारा क्लब से कातिल सिंग बोल रहा हूं बोलते रहो रोका किस बागर बिलने ने है तुम कौन हो बजर बट्टू बजर बट्टू तुम्हें अबजेक्शन? मुझसे क्या चाहते हो? एक कतल कराना है ऐसी प्यार भरी बाते फोन पर नहीं होती मेरे क्लब में आकर बात करो तो हो जाएगा हत्यारा क्लब बजर बट्टू कहीं भी किसी से भी बात करने से नहीं डरता बोलो कब आना है चाहे जब आ जाओ पांच जार लेकर हाँ मेरे कतल करने के फिस पांच जार रुपे है मगर भईया कातिल सिंग भला पांच जार रुपे मैं कहां से पैदा करूंगा? अगर तुम्हारे पास पैसे नहीं है तो फोन क्या जख मार में के लिए किया था? धड़ाक दूसरी तरफ से रीसीवर इतनी जोर से क्रेडिल पर पटका गया की रामलाल उचल पड़ा फिर थोड़ा समला और बढ़ बढ़ा आया पांच रियार की बात करके कातिल सिंग रामलाल के इरादे को नहीं हिला सकता रामलाल का इरादा हिमाले परवजित्ती वजनी है और फिर धप धप चूं चूं कातिल सिंग मैनेजर हत्यारा कलाब अब बजर बट्टू ही है ना पांच रियार रुपे लाय हो तुम्हें नाम भोलने की बिमारी है क्या रामलाल ने पचास पचास के नोटों की गड़ी जेप से निकाल कर टेबल पर ढाल दी कातिल सिंग ने गड़ी उठाई किसका कतल करना है रामलाल का कौन रामलाल वोकल साम तुमें रोड मुसंड रेस्टोरेंट पे मिलेगा मैं उसे पहचानूंगा कैसे तुम रामलाल को पहचानने की बात करते हो जिसले लाकों के भीड़ में पहचाना जा सकता है जिसकी चोटी की मिसाल कुत्व मिनार से दी जाती है और रामलाल ही है बस बस पहचान के लिए काफी है अब ये बताओ कातिल वया कि तुम कतल करने के लिए हंथियार कौन सा इस्तमाल करते हो चांकू ये बाहरा इंची रामपूर्या मेरा यार है जिसका कतल करना होता है इसका सारा फल मैं उसके पेट में घुसेट देता हूँ पेट में? पेट में घुसेटने के बाद मैं चांकू को इस तरह घुमाता हूँ फेनिस का मतलब फेनिस खतर नहीं ये तरीका तो बहुत खतरनाक है इस तरह मरने वाले को बहुत तकलीफ होती होकी और खोन भी भहुत निकलता होका उससे तुम्हें क्या? अरे वा, क्यों नहीं, मुझे तो सबी कुछ है, तुम चाहते क्या हो देखो कातिल भाईया, रामलाल बहुत अच्छा अदमी है, उसका अंत इतना खतरनाक नहीं होना चाहिए ज़र अब प्यार से मारना उसे, तो तुम बोलो कतल कैसे करना चाहते हो सुनो, संड मुसंड रेस्टूरेंट में घुसते ही, तुम उसका नाम पुछना जब नाम बता चुके, तो उससे हाथ मिलाना, बात करना, कहना कि तुमने बड़ी तारीफ सुनी है, उसकी फिर कुछ दिर बाद गप्पे हकना, उसके बाद डीनर, मुझे दावत उड़ानी है, उसके साथ, या कतल करना है, कतल दावत उड़ाने के बाद करना है किसी को मारने से पहले, क्या तुम उसे पेट भर खाना भी नहीं खिला सकते, इतनी सेंस तो होनी ही चाहिए खेर, जब वो खाना खा चुकें, और फिंगर बॉल में हाथ धो रहा हो, बस उसी चन, रिवल्वर निकाल कर तुमें उसे सूट कर देना है, याद रहे कोली उसके माथे पर लगनी चाहिए, ताकि एकदम मर जाये, तड़पना नहीं चाहिए रामलाल, समझ रहो ना, सब समझ रहा हूँ अगले दिन, रामलाल अपने कमरे में बैठा, पत्र लिख रहा है लिखने के बाद पत्र कोट की जेब में डाला और कुरसी से उठ खड़ा हुआ कुछ दिल कुरसी को देखता रहा, फिर मैं जा रहा हूँ, ये मेरी प्यारी कुरसी, अब तुझे कभी चूचू कर दी नहीं पड़ेगी मैं संड मुसंड रेस्टोरेंट जा रहा हूँ, वहाँ जहां कातिल सिंग की गोली मेरा राम नाम सत कर देगी अब मैं तुझ पर बैठने के लिए कभी नहीं आऊंगा, तु रोना नहीं, देख, तु रोना नहीं राम लाल, बोल मेरी प्यारी कुर्सी, ना जा, मुझे छोड़ कर ना जा देख, ऐसा ना बोल, नहीं तो मैं रो पड़ूंगा, कातिल सिंग के हलक में पांच शेयर रुपे उतार चुका हूँ अब अगर मैं वहां नहीं गया, तो फोकट में उसके हो जाएंगे पांच शेयर, पांच शेयर वसूल करने, मुझे संड मुसंड रिस्टोरेंट जाना ही होगा, मैं किसके साहरे जिंदा रहूंगी राम लाल, अरी, कुर्सी होकर, तो ये कैसी कैसी बाते कर रही है, मुझे हजूर, जहां से कोई वापस नहीं आता, उपर जा रहे हैं क्या, हाँ, जाइए सरकार, जरूर जाइए, खुदा टक्टकी लगाए आपका इंतिजार कर रहा है, लो, मेरा ये प्रेम पत्र स्वीटी को दे दे ना, संड मुसंड रिस्टोरेंट में, धरवाजे से दाकिल हो कातिल सिंग को देखते हैं, रामलाल का चेहरा फक पड़ गया, थोक सटका उसने, होटो पर जी फेरी, कातिल सिंग वहीं खड़ा, किसी की तलास करने के कोशिस कर रहा था, रामलाल पर नजर पड़ते ही, उसकी तरफ बढ़ा, रामलाल ऐसी एक्टिंग के साथ, मेज पर त किल को, याद आए कभी तो मत रोना, तक कदीना धिन, हेलो, नहीं हिलता तेरे बाप, नहीं हिलता तेरे बाप का राज है क्या, क्या मैं आपका नाम जान सकता हूँ, रामलाल कहते हैं मुझे, क्या मैं आपके बाप का नाम जान सकता हूँ, बाप का क्यों, क्योंकि मैं पापका नाम जानने के बाद बेटे का नाम बता सकता हूं 32 दिखा के ऐसा जी हैं ऐसे हैं मेरे बापका नाम जालिम सिंग था तब तो तुम्हारा नाम जरूर कातिल सिंग होगा कमाल है आपको केसे पता चल गया रामलाल जी आमको ऐसे ही पता चल जाता है रामलाल बड़ा टेलेंटेड आदमी है 32 दिखा के आप तो बिल्कुल वैसे ही है रामलाल जी जैसा सुना था क्या सुना था हमारे बारे में बड़ी तारिफ सुनी थी आपकी क्या मैं यहां बैठ सकता हूँ जरूर बैठिये मगर 32 दिखा के उधर रामलाल ने मेरे और तुमारे संबंदों को लेकर इतनी गलत पात कैसे सोचली स्वीटी तुम तो जानते ही हो साजन कि वे थोड़े सक्की मिजाज है उनका सक्दूर करने का मैंने एक तरीका सोचा है क्या आज मैं उनके सामने तुमारी कलाई पर राखी बांधूंगी यादि आज से हम रेजिस्टर्ड भाई बहन बन जाएंगी घर में दाखिल होने पर वे कहां है रहीं वे खत दे गए हैं कह गए हैं कि कभी वापस ना आने के लिए जा रहे हैं स्विटी खत पढ़ती है मैं तुमारे और साजन के बीच सेंडविस नहीं बनना चाहता मेरी छपकली मैंने सेप से तुमारे पांच या रुपे चंपत करके कातिल सिंग को दे दिये हैं वो किराय का कातिल है और उसकी समझदानी के मताबिक रामलाल के कतले के लिए उसे किसी अन्य ने पांच या र दिये हैं संड मुसंड रेस्टूरेंट से अगर तुम मेरी लास उठवा लो तो मरने के बाद मेरी आत्मा कथक करती रहेगी पत्र पढ़ते ही स्विटी ने घबरा कर सेव खोली उसे खाली पाकर साजन के तरफ पल्टी और उनका दिमाग खराब हो गया है साजन उन्हें बचाना होगा साजन और स्विटी वहां से भागे उधर संड मुसंड रेस्टूरेंट में रामलाल कातिल सिंग आमने सामने बैठे डिनर ले रहे थी वे कुछ बातें भी करते जा रहे थी प्रन्तु इनकी बातें ना सुनकर हम जरा एक अन्ने मेच पर चल रही बातें सुनें पता नहीं रामलाल जी अभी तक क्यों नहीं आए वैसे टाइम देने के बाद रामलाल जी कभी लेट तो होते ही नहीं है लो रामलाल जी तू वे चले आ रहे हैं सूटेट बूटेट बेक्ती उनके नजदीक पहुँचा तो सभी लोगों ने खड़े होकर उनका स्वागत किया आज लेट कैसे हो गए रामलाल जी मैं किसी बेक्ती की तलास कर रहा था जिसका नाम मेरी तरह ही रामलाल हो आज मेरी साधी की वर्स गाठें स्वागत लेट का इस्तमाल करके अपनी पत्नी से कुछ मजाख करना चाथा क्या रामलाल मिला तबही रामलाल रामलाल चिलाते हुए स्वेटी और साजन रेस्टूरेंट में दाखिल हुएं तो कातिल सिंग के साथ बैठे रामलाल के साथ सूटेट बूटेट रामलाल भी चौक पड़ा साजन और स्वेटी अपने रामलाल के नजदीक पहुँचे आपको वहम हो गया है देखो मैं राखिल आई हूँ कातिल सिंग ने रिवल्वर निकाल लिया था तब ही सूटेट बूटेट रामलाल चिलाता हुआ रामलाल चोटी वाले की तरफ दोड़ा मिल गया कातिल सिंग गोली चलाने ही वाला था और सूटेट बूटेट रामलाल असले रामलाल और कातिल सिंग के बीच में पहुंशने ही वाला था की यमराज के एक दूत ने सूटेड बूटेड रामलाल का कॉलर पकड़ कर उसे दूर धकेल दिया धड़ाम कातिल सिंग के रिवल्वर से गोली चली गोली रामलाल चोटी वाले के माथे में लगी और रामलाल वही धेर हो गया यम्दूद रामलाल की आत्मा को लिए हवा में उपर उठते चले गए उनकी पकड़ में रामलाल चोटी वाला की आत्मा बुरी तरह छट पठाने लगी और चिक चिक कर बिरोध करने लगी कहां ले जा रहे हो मुझे छोड़ दो मैं मरदा नहीं चाता 32 दिखा के तो मर चुके हो नर्क में जाना होगा तुमें नर्क में? हाँ क्यों? आत्मात्या करने वाले को हम नर्क में ही डालते हैं ऐसा क्यों करते हो भाया तुम? क्या तुम नहीं जानते कि अत्मात्या करना बाप होता है नहीं मुझे अत्मात्या नहीं कर दी मेरी छपकली बेवफा नहीं है वो साजन को अपना भाई मानती है बतीसी दिखा के दूत रामलाल की एक नहीं सुनते उसे खीच ले जाते हैं यमराज का दरबार यमराज सिहासन पर बैठा था तभी रामलाल को लिए दूत वहाँ दा खिल वें ये किस लल्लो पंजु को उठा लाए हो तुम इसका नाम रामलाल है महराज इसकी मौत किस तरह हुई इसने आत्मात्या की है महराज महराज, आत्महत्या, हाँ महराज, मगर आज मरने वाले रामलाल को आत्महत्या नहीं करनी थी जी, किस तरह आत्महत्या की इसने, इसने एक किराये के कातिर से खुद अपना कतल कराया और उसने इसे कदल कर दिया जी हाँ भको मत चीखने के साथ ही यमराज सिहासन से खड़ा हो गया कुछ गरबर हो गई है क्या महाराज गरबर बहुत बड़ी गरबर हो गई है अपनी बेवकुफी से तुम गलत रामलाल को यहां ले आये हो अगर इस गरबरी के बारे में हेड ओफिस को पता चल किया तो हम सब को पानी के बतासों की तरफ फोर दिया जाएगा रूल के मताबिक इस रामलाल को अपने कतली की साजिस रचनी जरूर थी मगर उसमें काम्याब नहीं होना था हम समझे नहीं महाराज संड मुसंड रेस्टूरेंट में उस वक्त इसके अलावा एक और रामलाल रहा होगा काते सिंग की रिवॉल्वर की गोली से उसे ही मरना था होना यह था कि ये रामलाल बिलकुल नए धंक से आत्मात्या के लिए अपने कतल का जाल बिचाएगा परन्तू अचानक बीच में आ जाने की वज़े से मारा दूसरा रामलाल जाएगा उस रामलाल की मौत हमारे रेस्टर में इसी धंक से लिखी थी बिलकुल यही होने वाला था महराज मगर इस बेवकुफ ने उस रामलाल को पीछे धकिल दिया क्यों बेराक्षसनात इस बेवकुफी के लिए तेरे सरीर में भूसा जरूर भरा जाएगा मगर इस वक्त इस गलती को सुधारना बहुत जरूरी है क्या किया जाए सौरी सर गलती हो गई मैं समझा कि वो उल्लू का पठा बेवज़ बीच में टपक रहा है रामलाल की आत्मा को वापस इसके सरीर में डाला जाना चाहिए महराज करेक्ट फॉरन से पहले जाओ इसी वक्त अभी इस रामलाल को जिंदगी बाकी है अगर लोगों ने इसके सरीर को जला दिया तो प्रोबलम क्रियेट हो जाएगी पहला दूट रामलाल को खिसता वह बोला चलो रामलाल थेंग्यू थेंग्यू यम्राज बाबू थेंग्स थेंग्यो वेरी मच 32 दीखा के दोनो दूटों के बीच मारे खुसी के रामलाल ठुमके लगा लगा कर नाचने लगा अंतता वे पोस्माटम इमारत के बाहर पहुँचे हाई हाई मेरे रामलाल मुझे छोड़ कर क्यों चला गया तू स्वीटी दहाडे मार मार कर रो रहे थी साजन और रहीम भी एक तरफ खड़े आंसू बहा रहे थे रामलाल भी रोने लगा बेचैन होकर वो आगे बढ़ा और उसने स्वीटी के कंधे पर हाथ रखा रो मत मेरे छपकली मैं आग या हूँ ये उल्लू के पठे गलती से मुझे उठा ले गए थे यमराज बाबू की डाट पड़ी इन बागर बिल्लो पर की सिट्टी पिट्टी गुम हो गई 32 दिखा के स्वीटी रोती रही रामलाल के एसपर्स करने या बोलने का उस पर कोई परभाव नहीं पड़ा ए स्वीटी तुम सुनती हो या नहीं ये लोग ना तुमारे एसपर्स को महसूस कर सकते हैं ना तुमारी आवाज सुन सकते हैं क्यों क्योंकि इस बक्त तुम आत्मा हो तुमारे पास सरीर नहीं है तो फौरन मुझे सरीर 32 दिखा के डॉक्टर्स तुमारे सरीर का पोस्मार्टम कर रहे हैं तो यहां क्या मटर गस्ती कर रहे हो बागर बिलो वहां क्यों नहीं चलते चलो पोस्माटम थियेटर में लंबी टेबल पर रामलाल की लाज पड़ी थी डॉक्टर्स में उसका सिर पूरी तरह खोल रखा था और अपने ओजारों से मस्तिक्स में फसी गोली निकालने का प्रे देखने लगे देख क्या रहे हो मुझे मेरे सरीर में डालो देखो यह डॉक्टर के बच्चे मेरे सरीर का कचुमर बनाए दे रहे हैं दोनों में से कोई दूद कुछ नहीं बोला डरे हुए वे सिर एक दूसरी की तरफ देखते देखते भर रहते हैं एब आगर विल्लो त तुम्हारे कानों में मेल भरा हुआ हुआ है क्या? फोरन हमें तुम्हारे सरीर में दाखिल किया जाये वरना यहमराज SBबी से गह कर तुम दोनों की 32 बाहर निकाल दूँगा हम फच गे हैं रामラल क्या मतलब अब तुम्हारी आत्मा को इस जिसम में दाखिल नहीं किय जिस सरीर में दिमाग ना हो उसके अंदर किसी आत्मा को पर्विष्ट नहीं कराया जा सकता। को था और उठा मुझे लाए बतीसी दिखा के मगर अब किया क्या जा सकता है रामलार मैं इसी वक्त हेड ओफिस जाकर तुम सब की सिकायत नहीं ऐसा मत करना रामलार तो फॉरण से पहले मेरा कोई इंतिजाम करो क्या चाहते हो तुम इसी वक्त धरती पर जाना चाहता हूं ब यम्राज की आखे चमकने लगी जब काफी देर चुपी चाही रही तब ए ये क्या खुसर खुसर कर रहे हो मिस्टर यम्राज की दुम कुछ करते हो या मैं जाऊं हेड ओफिस पतीसी दिखा के देखो रामलाल जी वो सरीड अभी इस लायक नहीं रहा कि तुम्हें उसमें मतलब प्रिटवी पर हजारों रामलाल हैं हर पेसो में तरह तरह के रामलाल वकील भी हैं हर पेसी में हर तरह के रामलाल वकील भी हैं जज़ भी हैं नेता भी नेता और पुलिस वाला भी हैं अमेर भी हैं गरीब भी हैं कोई गाउं मेरा था कोई सहर में रामलाल नाम के चाहे जिस सरीर में 32 दिख़ा के हाँ तो निकालो लिस्ट मैं देखना चाहता हूँ प्रिथ्वी पर कितने रामलाल किसकी सुरूप में है लिस्ट देखने के बाद फैसला करूंगा कि क्या हूँ रामलाल चुब क्यूं हो गये किसी दूसरे के सरीर में जाने से कहीं मेरी ये मोहनी सूरत तो नहीं बदल जाएगी 32 दिखा के वो तो बदलेगी ही तुमारी सक्ल वैसे ही हो जाएगी जिसके सरीर में मुझे ये सोधा मन्जूर नहीं क्यों मुझे अपनी इस मोहनी सूरत से बहुत प्यार है इसे मैं नहीं छोड़ सकता छोड़ो सब रामलालों को मुझे मेरे ही सरीर में भेज़ दो कुछ देर सोचने के बाद यमराज ने कहा एक काम हो सकता है क्या वास्तों में तुम्हारी सकल यही रहेगी यानि जब तुम सीसे आदी में देखोगे तो अपनी यही सकल दिखेगी मगर उस रामलाल के परिचीतों को तुम्हारी सकल वही नजराएगी जिसके सरीर में तुम रहोगे रामलाल सोच में पढ़ गया अब इसमें इतना सोच बिचार करने के जरुवत नहीं है रामलाल जी माना कि गलती हमारी है मगर आपको भी थोड़ा कॉपरेट करना चाहिए ठीक है मैं तुम लोगों को कॉपरेट कर दूँगा मगर एक सर्त रहेगी कैसी सर्त जिस रामलाल के सरीर में मुझे भेजा जाएगा अगर मैं उससे बोर हो जाऊँ तो तुम मुझे इसके सरीर से वापस बुलाना होगा सोते हुए रामलाल को जंजोरती हुई स्वीटी बोली उठो उठो कौन से रामलाल के सरीर में भेजा जा रहा है तुमें तुम कहां से आ गई यमराज तुम कहां से आ मरी यमराज कहा गया कौन यहम्राज। कैसा यहम्राज। लगता है कि तुम्हारे सारे जिंद् tastओ के सपने देखते रहोगे। सपना, मैं सपना देख रहा था क्या। तुम जैसा निखट्टू सपने देखने के अलाबा और कर भी क्या सकता है। क्या तुमने मुझे निखट्टू कहा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक से और कमेंट जरूर कर देना चैनल पे नए होते हैं चैनल को सबस्क्राइब कर और नोटिफिकेशन को सिलेक्ट जरूर कर देना तो मिलते हैं आप से इसकी अगली कोमिक्स में तब तक के लिए बाए